बीजेपी के मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह इस समय हमारे साथ है। सर, सबसे पहले तो आप आज मतदान देने पहुँचे हैं, जगह जगह पे भारी तादाद में लोग निकल कर आ रहे हैं, लेकिन उसी के साथ साथ खबरें आ रही हैं कि evm भी गड़बड़ी है और अब आपके जो महाकौशल से ही एक तरह से कहा जाए कि नेम से कह देते हैं, जो कांग्रेस की तरफ से हैं, जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं कमलनाथ जी, उन्होंने आज ट्वीट करके इल्जाम भी लगाया कि किस तरह की व्यवस्था है।
देखिए, कांग्रेस को मालूम है कि परिणाम क्या होने वाला है और इसलिए कांग्रेस ने पहले से ही बच के निकलने का रास्ता ढूंढ लिया है। लगभग हर राज्यों में चुनाव परिणाम आने के बाद, हार के बाद उन्होंने यही आरोप लगाए थे। मध्य प्रदेश की स्थिति का अंदाज भी उनको बहुत पहले से और बेहतर तरीके से है और इसलिए आज से ही आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि आने वाले समय में परिणाम भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आने के बाद वो कौन-कौन से आरोप लगाने वाले हैं।
सर, अ, मुद्दे जो हैं, अ, उसको देख के अगर कहा जाए तो आपके हिसाब से मेजर जो तीन मुद्दे जिस पे आप लोगों ने सबसे ज़्यादा फोकस किया है इस चुनाव के ऊपर?
तीन मुद्दे हैं, विकास, विकास और सिर्फ विकास। विकास के मुद्दे पर ही हमने केंद्रित किया है। विकास के साथ-साथ लोगों का आर्थिक और सामाजिक उत्थान, समाज का वो वर्ग जिसको न्याय नहीं मिल सका, सबको एक नज़र से देखते हुए बगैर किसी जाति वर्ग के भेदभाव के हमारी सरकार ने शिवराज जी के नेतृत्व में लगातार ये प्रयास किया कि विकास के साथ-साथ सबका आर्थिक और सामाजिक उत्थान भी हो और हम उसमें सफल रहे हैं।
पर कांग्रेस कह रही है कि वक्त है बदलाव का और हवा उनकी ओर चल रही है क्योंकि वोटर बिल्कुल साइलेंट हो गया और वो दर्शाता है कि वोटर जो है वो गुस्से में है।
मुझे तो ये दिखाई दे रहा है कि वोटर बहुत खुश है और वोटर चाहता है कि चौथी बार भी मध्य प्रदेश में शिवराज जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने।
सर, एक और जो इशू है वो ये है कि किस तरह से महाकौशल, अ, जो, अ, मालवा है उसके साथ साथ ग्वालियर का है, चंबल का एरिया है, किस तरह से देखते हैं, क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ी कमी पेशी रहेगी? नहीं, आप लोगों ने इस बार बहुत अपबीट होकर किया है क्योंकि कांग्रेस कह रही है कि उनका कैंपेन ज़्यादा बेहतर था।
ये तो परिणाम 11 तारीख को आएँगे तो ये स्पष्ट हो जाएगा। और मध्य प्रदेश की जनता केवल कैंपेन पर वोट नहीं डालती, वो ये देखती है कि उसके लिए किसने क्या किया। आज़ाद भारत के पिछले 70 सालों का इतिहास मध्य प्रदेश और देश की जनता के सामने है। ज़्यादातर कांग्रेस की सरकारें रही हैं। मध्य प्रदेश में पिछले 15 सालों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इस 15 साल की सरकार के कार्यकाल में मध्य प्रदेश बीमारू राज्य की श्रेणी से निकलकर देश के सबसे तेजी से विकसित होने वाले राज्यों की श्रेणी में आकर खड़ा हुआ है और इसलिए जनता भारतीय जनता पार्टी को ही आशीर्वाद दे रही है।
आखिरी सवाल, आ, वो ये है कि इसको एक तरह से सेमीफाइनल भी बोला जा रहा है। 2019 का जो लोकसभा चुनाव है, आप यहाँ से सांसद हैं, तो आप किस तरह से इस पूरे मध्य प्रदेश के और ये जो छत्तीसगढ़ और पूरे जो, अ, असेंबली इलेक्शंस हुए हैं उनको किस तरह देखते हैं कि ये सेमीफाइनल जो है कितना इंपॉर्टेंट है बीजेपी के लिए?
देखिए, हमारे लिए हर चुनाव महत्वपूर्ण है।
हमने किसी भी चुनाव को कम महत्वपूर्ण नहीं माना और लोकतंत्र में अगर चुनाव को हम महत्वपूर्ण नहीं मानेंगे तो शायद हम ये बहुत बड़ी गलती करेंगे और जनता के साथ भी अन्याय करेंगे। और इसीलिए हम सारे चुनाव को महत्वपूर्ण मानते आए हैं। 2014 में जब केंद्र में मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, उसके बाद होने वाले हर चुनाव में तकरीबन इसी तरह के सवाल सामने आते गए हैं और एक के बाद एक 19 राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। और अभी जितने राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं, इनमें भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
और इसका इम्पैक्ट कितना रहेगा 2019 के ऊपर? क्योंकि महागठबंधन की बातें चल रही हैं।
स्वाभाविक रूप से 2000 देखिए, महागठबंधन को लेकर भारतीय जनता पार्टी की कोई चिंता नहीं है। ये महागठबंधन पहले भी हो चुका है और उसके बाद अलग अलग राज्यों में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में परिणाम आए हैं। और इसलिए हम ये कह सकते हैं कि महागठबंधन थके, हारे और सत्ता पाने के स्वाभाविक रूप से दावेदार लोगों का एक गठबंधन है। लेकिन अलग अलग राज्यों में देश की जहां उनकी सरकारें हैं, वहां पर भी, उन प्रदेशों में भी जनता यही चाहती है कि केंद्र में नरेंद्र मोदी जी के रूप में दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेतृत्व भी आने वाले चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी का ही नहीं बल्कि देश का चेहरा हो, प्रधानमंत्री की कुर्सी पर वो बैठें और देश जिस तेजी के साथ विकास के रास्ते पर आगे बढ़ा है, उसी तेजी के साथ विकास के रास्ते पर आगे बढ़े।
तो ये कहना था जो बीजेपी के मध्य प्रदेश के अध्यक्ष हैं, जबलपुर के सांसद हैं राकेश सिंह, हमसे बात कर रहे थे। कैमरा पर्सन संजीव कुमार के साथ सुप्रिया भारद्वाज।